ऐसा कहा जाता है कि शादी नाम का लड्डू जो खाए वो पछताए और जो ना खाए वो भी पछताए, ये तो कहने की बात है। मगर शादी एक ऐसी रस्म होती है जिसमें दो व्यक्ति मिलकर आगे की ज़िंदगी बिताने की कसम खाते हैं। मगर इस ज़िंदगी में अगर एक भी साथी छोड़कर चला जाता है तो ज़िंदगी अधूरी हो जाती है। आज हम ऐसे ही दो व्यक्ति की कहानी बताएंगे जिनके साथी तो उन्हें छोड़कर चले गए, मगर उन्होंने उम्र के आखिरी दौर पर साथ चलने की कसम खाई है। आइए देखते हैं इस अनोखी शादी की दास्तां।
लड़का और लड़की सोच समझकर अपनी आगे की ज़िंदगी एक साथ बिताने का फैसला कर शादी करते हैं। शादी मतलब एक ऐसा सहजीवन होता है जिसमें सुख दुख मुश्किलों में दोनों का एक साथ रहना होता है। शादी के बाद दोनों को इतनी आदत हो जाती है कि दोनों भी एक दूसरे के बगैर जीना सोच भी नहीं सकते, मगर सभी अपने मर्जी से तो नहीं होता है। दोनों में से एक अपने साथी को सफर में है, अकेला छोड़ जाते हैं। फिर क्या शुरू होती है अकेले जीवन काटने की कोशिश। इसमें बच्चे ठीक रहे तो ठीक, नहीं तो उन्हें एक वृद्धाश्रम का चेहरा देखने को मिलता है। लेकिन इस दुनिया में ऐसे भी लोग हैं जो साथी जाने के बाद भी अपनी सेकंड लाइफ जीना चाहते हैं। आज हम ऐसे दो लोगों की कहानी बताने वाले हैं जिसमें साथी उन्हें जिंदगी के सफर में छोड़कर चले गए, मगर उन्होंने हार न मानते हुए अपने लिए जीवन साथी चुन लिए। नाम है ध्यानेश्वर साठोने, उम्र बहत्तर साल और शोभा चांदेकर उम्र अट्ठावन साल, दोनों nagpur निवासी है। ध्यानेश्वर शहर के नाइक तालाब परिसर के रहने वाले हैं। दस साल पहले उनकी पत्नी का देहांत हो गया था। ध्यानेश्वर को दो लड़के और दो लड़कियां हैं। इतना भरा पूरा परिवार होने के बावजूद भी ध्यानेश्वर खुद को अकेला महसूस करते थे, क्योंकि उसके लड़के उसे अपने साथ नहीं रखते। शोभा के पति का भी आठ साल पहले देहांत हुआ। शोभा पहले मुंबई में वड़ा पाव बेचने का काम करती थी, मगर पति के देहांत के बाद वो शहर के जूनी मंगलवारी परिसर में रहने आ गई। ध्यानेश्वर हमेशा दोस्तों को अकेलेपन की दास्तां बताता था। उसके दोस्तों ने आखिरकार उसे मैरिज ब्यूरो में नाम देने को कहा। उसी ब्यूरो में शोभा ने भी अपना नाम दिया था। दोनों का डेटा देख ब्यूरो वालों ने दोनों की मुलाकात करा दी और क्या दोनों ने आगे की जिंदगी साथ बिताने का फैसला कर दिया और शहर में छोटे से कार्यक्रम में दोनों इस अनोखे बंधन में जुट गए। कहते हैं ना कि जोड़ियां ऊपर वाला बनाता है, आज वो देख भी लिया। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, INBCN NEWS nagpur।